सोचो तुम बिना खाने और पानी के एक कमरे में फस जाओ और वहाँ से निकलना नमुम्किन जैसा लगे कुछ ऐसा ही होता है आज की हमारी इस कहानी में मुवी की स्टाटिंग में जब एक आत्मी सुबा उठा तो उसके सर में तेज दर्द होने लगा और उसके बास में एक मरा हुआ चुवा बड़ा था वो उसे देखकर डर गया और उसने देखा कि वो एक तीजोरी जैसे कमरे में बंध है जिसमें एक अलमारी और लोए का दर्वाजा है इसके बाद उस आदमी ने देखा कि सुबा के नो बज रहे थे उसने लोए का दर्वाजा खोलने की कोशिश करी लेकिन कोई फायदा नहीं हुआ उसने दर्वाजे को पीट पीट कर चिलाना शुरू कर दिया लेकिन उसकी एवाज किसी ने नहीं सुनी उसे कुछ भी पता नहीं था कि वो यहां केसे आया फिर उसे लगा कि किसी ने उसके साथ मजा किया है फिर वो सोचता है ये काम उसी का है जिसके साथ वो काम करता है फ लेकिन वो भी नहीं कुली और उसे गुस्सा आने लगा और वो जोड-जोड से चिलाने लगा फिर वो अपनी बेल्ट से लोई के दरवाजे पर मानने लगा लेकिन कुछ देर बाद वो थक्तर बेड़ गया क्योंकि उसने एक दिन से खाना नहीं खाया था वो चिलागर मदद मांगने लगा लेकिन बाहर से कोई जवाब नहीं आया और एक दिन बीर गया था वो अपना फॉन चेक करता है लेकिन उसका फॉन नीचे गिर कर तोड़ जाता है वहाँ पर खाने के लिए भी कुछ नहीं था इसलिए उसने अपने जुटना किसाप करके उसे पी लिया वो 15-6 की मदश से दर्वाजा तोड़ने की कोई चुछ करी लेकिन दर्वाजे पर खोड़ तक नहीं आई उसने बेल्टिंग मशीन के जरी दरवाजे को जलाने की कोईश करी लेकिन दर्वाजा नहीं खुला बेल्टिंग गन की आग देखकर उसे एक आईडिया आया उसने वोग और प्यास से वो डिप्लेशन में जाने लगा और वो अपना गुस्सा निकालने के लिए अलमारी पर मारने लगा लेकिन वो कुछ देर बाद फिर से बेट गया तबी उसे दिवार में एक छोटा सा छेट दिखाई दिया वो छेनी हतोड़ा लेकर उसे तोड़ने लगा वो दिवार तोड़कर यहां से बांगना चाता था लेकिन वो ठककर बेट गया फिर तबी उसकी नजर मरे हुए चुवे पर लगे कीडों पर पड़ी और उसे जिन्दा रहने के लिए कीडे खाने पड़े वो खाना खाने के बाद फिर से दिवार तोड़ने लगा और काफ होकर लोये का दरवाजा पीटने लगा और फिर वो कुछ दیर बाद इदर उधर देखने लगा तबी उसे कमले के कोने में एक ताबुत दिखा जैसे ही उसने ताबुत खुला तो उसके अंदर एक लड़की थी जब उसने उस लड़की को हाथ लगाया तो वो लड़की डर सके फिर वो आदमी तावुद में जाकर सो जाता है लेकिन वो लड़की रात को आकर उसे जगा देती है और उसे चेनी अतोड़ा देती है ताकि वो दिवार को तोड़े लेकिन उसमें भूग प्यास की वज़े से बिलकुल दाकत नहीं बची थी और पाम करते हुए उसके जाने लगा कि वो उसे पी सके क्योंकि उसने तीन दिनों से पानी नहीं पिया था लड़की ने उसकी बात मानकर जूटें कर दिया और उस आदमी को अपनी जान बचाने के लिए उसे पीना पड़ा फिर वो आदमी उस लड़की को कीड़े खाने के लिए बोलता है लेकिन वो कीड़े खाने के लिए साफ मना कर देती है कुछ देर बाद वो आदमी फिर से दिवार तोड़ना शुरू कर देता है लेकिन वो थोड़ी सी ही दिवार को तोड़ पाया था फिर वो लड़की लोने लगती है उसे देखकर वो आदमी फिर से दिवार तोड़ना शुरू पर देता है तभी गलती से अतोड़ा उसके हाथ पर लग जाता है वो लड़की जल्डी से अपने सर का कपड़ा उतार कर उस आदमी के हाथ पर भान देती है और वो दोनों दोस्त बन जाते हैं और साथ में दिवार दोड़ने लगते हैं तभी अचानक से दर्वाजे का लोग खुलने लगता है, दोनों भाग कर उसके पास जाते हैं, लेकिन दर्वाजे का लोग फिर से बंध हो जाता है थोड़ी देर बाद उन्हें समझ आता है कि वो दर्वाजे को नहीं देखेंगे, तो लोग खुल जाएगा वो दोनों दर्वाजी की तरफ देखे भी नहीं उसके पास जाते हैं और दर्वाजा खुल जाता हैं फिर वो दोनों तीसरे कमरे में आ जाते हैं ये भी उन कमरों के जैसा ही था जहाँ पर एक खाली कबर थी उस कमरे में पेले जैसा लोएगा दरवाजा भी था फिर वो लड़की पिछले कमरे में जाकर सारे ओजार ने आई इन्होंने इस दरवाजे को भी पेले की तरह फोलने की कोशिश करी लेकिन दरवाजा नहीं कुला अब उनके पास कवर कोटकर सुरंग बनाने के अलावा दूसरा रास्ता नहीं था अब उस आदमी में बिनकुल दागत नहीं बची थी और वो चक्तर काकर गिर जाता है लेकिन वो लड़की बिल्कुल ठीक थी क्योंकि उसने बिल्कुल भी काम नहीं गिया था फिर उन्हें समझ आया कि वो कबर उन दोनों में से एक की है उन दोनों में से एक को मरना होगा वो आदमी उस लड़की को मारने की सोचता है लेकिन वो से नहीं मारता फिर वो लड़की उस आदमी को जमीन पर लिटा कर चिलनाने लगती है लेकिन बाहर से कोई आवाज नहीं आती और वो लड़की अपने आसुओं से उस लड़की की प्यास बुजाती है अगर वो मर गया तो वो भी जादा देर तक गिन्दा नहीं रहे पाईगी कुछ देर बाद उसी लड़की ने अपने कपड़े उतारना शुरू कर दिये बियोशी ये हालत में भी उस आदमी को समझा गया कि वो क्या कर रही है लड़की के छूने से वो जाकता रहा लड़की ने जैसे तेसे उसे पूरी राथ जगाय रखा और दोनों ठक कर जमीन पर सो गए थोड़ी देर बाद जब लड़की की आग खुली तो उसने देखा कि लड़की उसके पास सो रही है उस आदमी ने एक कपड़ा उस लड़की को उड़ा दिया और वो लड़का फिर से बेवोश हो गया तब ही उन्हें लोग खुलने की आवाज सुनाई दी दोनों तुरंत उड़ गए और पिछली बार की तरह वो दरवाजे को नहीं देख कर दरवाजे के पास जाने लगे वो आदमी तना कमजोर हो गया था कि वो खुद से चल भी नहीं पा रहा था लड़की किसी तरह उसे जहारा देकर दरवाजे तक ले जाती है और दरवाजा खुल जाता है और एक खुबसरत नजारा उनके सामने आता है और वो इस कमले से निकरतर बाहर चले जाते हैं और इसी के साथ ही मुवी यही पर खतम हो जाती है